हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? Sakina's creative cooking corner में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लाए हैं बहुत ही टेस्टी मज़ेदार rava dhokla, यानी कि Suji Ka Dhokla. तो चलिए आज हम बनाते हैं, लेकिन आपने अभी तक मेरा चैनल SUBSCRIBE नहीं किया है तो कर लीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए। अगर आपको अच्छी रेसिपी लगे तो आप हमको कमेंट भी करना और लाइक ज़रूर करना। हम बनाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो सिखा रहे हैं dhokla, रवा का dhokla यानी कि Suji Ka Dhokla. गुजराती में उसको रवा बोलते हैं और वैसे हम सूजी बोलते हैं। तो हमने लिया है आधा कप सूजी और इसमें 1 चम्मच डालेंगे हम बेसन, इतना हम डालेंगे बेसन। इसका dhokla बहुत ही टेस्टफुल और हेल्दी भी है और खाने में भी एकदम टेस्टफुल लगता है। तो चलिए आज हम बनाते हैं ढोकले। अब हम क्या करेंगे, इसको मिला देंगे। सूजी और बेसन को मिला लिया है हमने। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर 2 चम्मच दही डालेंगे और दही को एकदम से अंदर मिला लेंगे। 2 चम्मच हम दे, बड़ा 2 चम्मच दही दे दिया है हमने। थोड़ा सा डालेंगे अंदर में सुसुम पानी। दही वाले प्याले में ही हम पानी दे दिया है। अब इसको हम मिला लेंगे। इसको हमको मिलाने के बाद 2 घंटे तक ऐसे ही रहने देना है। और इसमें आप अगर वाइट बनाना चाहते हो तो हल्दी नहीं डालनी है, और वाइट नहीं बनाना है तो थोड़ा सा हम हल्दी पाउडर देंगे अंदर, 1 चुटकी हल्दी। इसको मिरी का स्वाद देना है तो अक्खा मिरी भी डाल सकते हो और कूट के भी थोड़ा दे सकते हो। ज़रा सा और पानी जाएगा। ऐसा गाढ़ा आपको रखना है। इसको मिलाना है आपको करीब 5 से 6 मिनट तक।
ये हमारा एकदम परफेक्ट तैयार अभी कर दिया है मैंने। अभी इसको 2 घंटा के लिए हम ढक्कन बंद करके रख देंगे। इसे बंद करके हम अब रख देंगे 2 घंटा के लिए। उसके बाद मिलते हैं। ये हमने जो भिगा के रखा था सूजी का और बेसन का मिश्रण, उसके अंदर अब हम इस टाइम डालेंगे थोड़ा सा धनिया और एक हरा मिर्चा और थोड़ा सा हमने नमक नहीं डाला था तो अभी डालेंगे हम नमक। अभी हम स्वाद अनुसार डालेंगे नमक। अब इस मिश्रण को हम मिला लेंगे पूरा। इसको ज़रूरत पड़ने पर थोड़ा सा पानी का ज़रूरत होगा तो हम दे देंगे अंदर में। नमक से हम चख लेते हैं थोड़ा सा, एकदम मस्त लग रहा है टेस्ट में। जरा सा नमक जाएगा। इसको मिला लिया हमने। थोड़ा सा हम पानी दे रहे हैं, थोड़ा सा और देंगे। अब हमने पानी चढ़ा दिया है। पानी में गैस स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे हम गैस का फ्लेम को स्टार्ट करेंगे और पानी में उबाल आने पर हम इसको रख देंगे। यहाँ पर तेल हमने लगा लिया है। अभी हम डाल देंगे थोड़ा सा इनो। इसमें हमने थोड़ा सा लहसुन कुटा हुआ लिया है और थोड़ा सा डालेंगे हम लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच, और थोड़ा सा डालेंगे हम जरा सा स्वाद अनुसार नमक 1 चुटकी। अब ये सबको हम क्या करेंगे, मिला लेंगे तीनों को। ढोकरे के साथ एकदम टेस्टफुल लगती है ये चटनी। और उसमें डालेंगे हम थोड़ा सा तेल। तेल के साथ हम लहसुन को मिला लेते हैं। ठीक है, अगर ये चटनी ढोकले के साथ आप बनाते हो ना, एकदम आपको टेस्टफुल लगेगा। अभी इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा इनो, आधा चम्मच हमने इनो दिया है। उसके ऊपर थोड़ा एक्टिव करने के लिए पानी दे दिया। ये हमारा इनो एक्टिव हो गया है। अभी हम पूरा मिला लेंगे इसके साथ। एकदम इनो को हम मिला लिया इसके साथ। अब क्या करेंगे, हमने जो पानी गरम छोड़ा है ना, इसके अंदर हम पकने के लिए छोड़ देंगे अपने ढोकरे को। ये बहुत ही टेस्टफुल और मज़ेदार बनते हैं। थोड़ा सा हम दे देंगे ऊपर में लाल मिर्च पाउडर। ये खाने में भी बहुत ही टेस्टफुल लगते हैं। अब इसको हम बंद कर देंगे 10 मिनट के लिए। 10 मिनट में हमारे ढोकले एकदम मस्त पक जाएंगे। चलिए हम देख लेते हैं हमारा, वाह, बहुत ही अच्छे से एकदम सॉफ्ट बना हुआ है। देखिए कहीं से चिपक नहीं रहा और एकदम जालीदार बना है। अब गैस का फ्लेम को हम करेंगे बंद। अब उसको हम थोड़ी देर के लिए निकाल लेते हैं और ठंडा करेंगे इसको। यहाँ बाहर निकाल के हम अभी रख लिया है, उसको ठंडा करने देंगे, उसके बाद हम निकालते हैं। ये हमारे एकदम रवा ढोकले बन के एकदम टेस्टी और मज़ेदार एकदम तैयार हो गए। और उसको आप लहसुन चटनी के साथ एकदम मज़े से खा सकते हो। और ये बन भी बहुत ही जल्दी जाता है, क्योंकि सुबह में 2 घंटे पहले थोड़ी देर आप 2 घंटा या 1 घंटा रख लो, उसके बाद थोड़ा सा इनो दो और बना लो अपने लिए टेस्टी नाश्ता। फटाफट चाय के साथ, शाम का नाश्ता के साथ एकदम मज़ेदार लगेगा आपको और खाते ही रह जाओगे एक बार बनाओगे तो। तो चलिए इस तरह बनाओगे। और मेरे चैनल को अभी तक आपने SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE कर लीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए। Okay friends, bye.